क्या सच में ये पाउडर जो है आपको गोरा कर देगा क्या ये सबी तरह की स्किन टोन्स पे काम्याब है क्या हमें इसे यूस करना चाहिए या नहीं और इसको क्या क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे क्या इसका कोई साइड एफेक्ट तो नहीं है फुल डिटेल में बात करेंगे तो चलिए दोस्तो स्चार्ट करते हैं आज की वीडियो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि वाइट टोन पाउडर जो है बजार में मिलने वाला ये काफी फेमस पाउडर मिसेक है आम तोर पे ये हर जर्नल स्चोर पे कोस्मेटिक स्चोर पे और सब ये तरह के online platforms पे असानी से आपको मिल जाएगा इसके क्या क्या फाइदा दोस्तो ये जो white tone powder है ये claim करते हैं कि इससे आपकी जो रंग है वो गोरा दिखेगा साफ दिखेगा और even tone इसमें आ जाएगा अगर हम बात करें कि इसको लगाने का तरीका क्या है तो दोस्तो ये जान लेना आपके लिए काफी जरूरी है इसके बिना दोस्तो आप इसका पूरी तरह से कोई फाइदा नहीं उठा सकते हैं तो मैं बता दूँ कि सबसे पहले कि अगर आप अपनी स्किन पे अगर सिर्फ ये पाउडरी जर्ट लगाते हैं तो आप जिस even tone even tone मतलब आपका पूरा जो face है same color का दिखे ऐसा नहीं कि आखों के पास कुछ अलग face पे कुछ अलग lips के पास कुछ अलग चिक्स पे कुछ अलग अलग color ऐसा कुछ भी ना हो ये white tone powder में इसी के लिए जाना जाता है कि इसको लगाने के बद आपको फूल पूरा जो face है वो same color का same tone देगा लेकिन उसके लिए आपको करना क्या दोस्तों सबसे पहले आपने कोई moisturizing cream लगानी है कोई आप cream लगा लें face पे तब या उसके बाद दोस्तों आप इसको apply करें इसको apply करते टाइम आप कोई cotton यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो है टाल के साथ आने वाला या टाल के साथ के लिए special जो मिलने वाली जो form आप इसको use कर सकते हैं ताकि आप इसको evenly अपने face पे पूरी तरह से लगा सके बिल्कुल thin आपने layer लगानी है बहुती एक पतली layer आपने फेस पे लगानी है बिल्कुल हलका लगाना है और पूरे face पे एक जैसा एक जितना ही लगाना है जिससे आपके पूरे face पे एक even tone आ जाएगी और यह जो powder है बहुत अच्छा result देता है मोस्टराइजर लगाने के बात तो अमीद करता हूँ दोस्तों आप इस तरह से इसको इसको इस्तमाल करेंगे और इसका पूरे पूरा फायदा उठा पाएंगे और अगर हम इसके side fact की बात करो तो अगर आप जो है इसे बिना मोस्टराइजर लगाए अपने face पे लगा लेंगे तो आपके face पे काफ़ सारे dry patches दिखेंगे dry lines दिखनी शुरू हो जाएंगी और जिसके बाद यह काफी बुरा लगेगा गंदा लगेगा इसलिए पहले मोस्टराइजर लगाएं उसके बाद अगर आप इस powder लगाएंगे तो आप काफी अच्छा result ले सकते हैं मोस्टराइजिंग क्रीम के लिए white tone वालों की ही आप face cream यूज़ कर सकते हैं उसका भी काफी अच्छा result है उसका review आपको मैं बहुत जल्दे आपके लेकर आने वाला हूँ आप description में उसका जाके link मैं आपको दे दूँगा वहाँ से आप जाके वो भी वीडियो देख सकते हैं thank you guys and bye bye